इस वीडियो को एक्सप्लेन द्वारा प्रोड्यूस किया गया है।
ये जगह जो अभी आप मैप में देख पा रहे हैं, मेनलैंड China के साउथ में, इसे हम Hong Kong कहते हैं। अब Hong Kong का नाम सुनते ही हम में से ज़्यादातर लोगों के मन में सवाल उठता है कि क्या Hong Kong एक सेपरेट country है या ये एक पार्ट है China का। यही हम समझने की कोशिश करेंगे आज के इस वीडियो में, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। नमस्कार दोस्तों, Study Glows में आपका स्वागत है। मैं हूं शशांक पांडे। ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप लोगों के जो डाउट्स थे डिफरेंस बिटवीन यूके, इंग्लैंड और ग्रेट ब्रिटेन वाले वीडियो को लेकर, उससे क्लैरिफाई करने के लिए अभी कुछ टाइम में मैं एक वीडियो लेकर आ रहा हूँ जिससे कि आपको क्लैरिटी मिल जाएगी कि आखिर इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और आयरलैंड की क्रिकेट में या बाकी स्पोर्ट्स में अलग अलग टीम्स क्यों होती हैं, क्वीन कहाँ से होती हैं, क्या सबके पीएम अलग अलग होते हैं और डिफरेंस क्या होता है एक कंस्टिट्यूएंट और सॉवरेन country में। लेकिन तब तक चलिए वापस आते हैं आज के वीडियो में, जहां मैं आपको बताऊंगा कि Hong Kong एक सेपरेट country है या एक पार्ट है China का। अब इस चीज़ को समझने के लिए हमें समय में थोड़ा पीछे चलना पड़ेगा और थोड़ी सी हिस्ट्री जाननी पड़ेगी, क्योंकि इसी से आपको क्लैरिटी मिल पाएगी Hong Kong की करंट सिचुएशन को लेकर। कहानी की शुरुआत एटीन सेंचुरी में होती है, जब China की इकॉनमी काफ़ी स्ट्रांग हुआ करती थी। China का सिल्क, उनके सेरामिक बर्तन और चाय उस टाइम पर यूरोपियन मार्केट में बहुत पॉपुलर हुआ करते थे। ब्रिटेन में भी उस टाइम पर चाइनीज़ प्रोडक्ट्स की बहुत डिमांड हुआ करती थी, स्पेशली चाय की, और इन प्रोडक्ट्स को खरीदने के लिए या इनके एक्सचेंज में सिल्वर दिया जाता था ब्रिटिशर्स के द्वारा चाइनीज़ लोगों को। अब काफ़ी लंबे समय तक ऐसे ही ट्रेड चलता रहा और चाइनीज़ प्रोडक्ट्स के एक्सचेंज में ब्रिटेन के द्वारा सिल्वर दिया जाता रहा। क्योंकि ये ट्रेड काफ़ी लंबे समय तक चलता रहा और ब्रिटेन में चाइनीज़ प्रोडक्ट्स की हैवी डिमांड रही, तो इसके कारण ब्रिटेन का China के साथ ट्रेड डेफिसिट बढ़ता गया। ट्रेड डेफिसिट बढ़ने के कारण ब्रिटेन की तरफ से सिल्वर का आउटफ्लो China की तरफ बहुत बढ़ गया और उनके जो सिल्वर रिजर्व्स थे उनमें भारी कमी आने लगी। जब इन सिल्वर रिजर्व्स में भारी कमी आने लगी तो इन ब्रिटिश लोगों ने सोचा कि इस ट्रेड डेफिसिट को कंट्रोल करने के लिए वो ऐसा करेंगे कि भारत पर तो उनका राज था ही, भारत का जो ओपियम है यानी अफीम, इसे China में बेचना शुरू करेंगे और China से जो पैसा मिलेगा उसी से उनकी चीज़ें खरीदेंगे। ठीक है, तो इससे उनका ट्रेड डेफिसिट भी नहीं बढ़ेगा, बेसिकली उनके सिल्वर आउटफ्लो में कमी आएगी क्योंकि जो इनफ्लो होगा सिल्वर का उसी से ये लोग दोबारा से China से सामान खरीदेंगे। China में ओपियम इलीगल होने के बावजूद ब्रिटिशर्स ने इसे बड़ी मात्रा में चाइनीज़ को सिल्वर के एक्सचेंज में बेचा और देखते ही देखते चाइनीज़ लोग ओपियम के नशे के आदी होने लगे, जिसके कारण ये ओपियम ट्रेड धीरे धीरे काफ़ी बढ़ गया। ठीक है, अब क्योंकि China में ओपियम इलीगल था तो इसके कारण इसका ट्रेड करने में ब्रिटिशर्स को काफ़ी दिक्कतें आती थी, जिसके कारण उन्होंने सोचा कि अगर China के द्वारा ओपियम को लीगलाइज कर दिया जाता है तो फिर उन्हें मुनाफा ज़्यादा होगा और इसीलिए उन्होंने चाइनीज़ किंग को इसे लीगलाइज करने का एक प्रस्ताव भेजा।
लेकिन for obvious reasons Chinese king को ये प्रस्ताव बिल्कुल पसंद नहीं आया। उन्होंने ना सिर्फ़ इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया, बल्कि ये भी ऑर्डर दे दिया कि जितने भी ओपियम भंडार हैं, उन्हें भी नष्ट कर दिया जाए और साथ ही जितने भी फॉरेनर्स के साथ ट्रेड होते हैं, उन्हें भी रोक दिया जाए। अब ब्रिटिशर्स को इसके कारण काफ़ी सारा लॉस हुआ, क्योंकि टेंशन काफ़ी बढ़ गई थी तो एक वॉर लाइक सिचुएशन भी अराइज हो गई। इसके बाद पहला ओपियम वॉर लड़ा गया ब्रिटिश फोर्सेस और चाइनीज़ आर्मी के बीच, जो फोर्थ सितंबर 1839 से 29 अगस्त 1842 तक लगभग तीन साल तक चला, जिसमें ब्रिटिशर्स की जीत हुई और 29 अगस्त 1842 को ट्रीटी ऑफ़ नानकिंग साइन की गई। ये ट्रीटी यूनाइटेड किंगडम और चाइनीज़ चिंग डायनेस्टी के राजा के बीच में हुई, जिसमें उन्होंने हांगकांग आइलैंड्स को फाइनली यूनाइटेड किंगडम को दे दिया। कुछ टाइम तक चीज़ें नॉर्मल रही, लेकिन फिर से इसी रीज़न की वजह से एक और वॉर हुई, जिसे हम कहते हैं सेकेंड ओपियम वॉर। ये हुई लगभग 1856 से 1860 में, जिसमें फिर से चाइनीज़ साइड की हार हुई और हार के बाद China ने फिर से पिछली बार की तरह कुछ और टेरिटरीज यूनाइटेड किंगडम को दे दी। इस बार उन टेरिटरीज का नाम था कोवलून पेनिनसुला और स्टोन कटर्स आइलैंड। अभी तक ऐसा करते करते China से यूनाइटेड किंगडम ने तीन टेरिटरीज ले ली थी। सबसे पहले तो फ़र्स्ट ओपियम वॉर में हांगकांग आइलैंड्स, उसके बाद स्टोन कटर्स आइलैंड और Kowloon peninsula second opium war में, और फिर इसके बाद 1898 में यूनाइटेड किंगडम और China के बीच सेकंड कन्वेंशन ऑफ़ पीकिंग होता है, जिसमें यूके China से निन्यानवे साल की लीज पर China का न्यू टेरिटरीज एरिया भी ले लेता है। न्यू टेरिटरीज एरिया लीज पर लेने के बाद यूके China के चार हिस्सों पर अपनी प्रेजेंस बना लेता है। सबसे पहले तो फ़र्स्ट ओपियम वॉर में जीता हुआ हांगकांग आइलैंड, फिर सेकेंड ओपियम वॉर में जीते हुए कोवलून पेनिनसुला और स्टोन कटर आइलैंड, और अब न्यू टेरिटरीज एरिया जो उनके पास निन्यानवे साल की लीज पर है। ये जिन चार हिस्सों की हम अभी बात कर रहे हैं, यही मिलकर आज की डेट का हांगकांग बनाती है। अब इसके बाद जो होता है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। कई सालों तक ये सारे एरियाज़ ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन में रहते हैं और China में एक कम्युनिस्ट सिस्टम के उलट यहाँ पर एक कैपिटलिस्ट सिस्टम एग्जिस्ट करता है। इसके बाद 1984 में एक साइनो ब्रिटिश जॉइंट डिक्लेरेशन होता है, जिसमें यूके के द्वारा कहा जाता है कि 1997 में जब उनकी निन्यानवे साल की लीज ख़त्म होगी न्यू टेरिटरीज एरिया की, तब ना सिर्फ़ न्यू टेरिटरीज एरिया बल्कि बाकी के तीन areas Hong Kong island, Kowloon peninsula और स्टोन कटर आइलैंड जो मिलकर प्रेजेंट डे हांगकांग बनाते हैं, ये सारे ही वापस दे दिए जाएँगे China को। लेकिन एक शर्त पर, वो ये कि China को यहाँ पर वन कंट्री टू सिस्टम का मॉडल फॉलो करना पड़ेगा, जिसमें पहला तो ये कि China अपना सोशलिस्ट मॉडल नहीं थोपेगा हांगकांग की कैपिटलिस्ट सोसाइटी पर। दूसरा ये कि China यहाँ पर right to freedom, right to speech, press freedom और लीगल राइट्स को नहीं छेड़ेगा। और ये सिस्टम चलेगा हांगकांग के हैंडओवर के 50 साल बाद तक, यानी 1997 के 50 साल बाद तक, यानी 2047 तक। इसके बाद फ़र्स्ट जुलाई 1997 को 156 इयर्स लंबा रूल हांगकांग पर से ख़त्म होता है ब्रिटिशर्स का, और Hong Kong one system two country के अंडर China को हैंडओवर कर दिया जाता है।
अब क्योंकि आप हांगकांग की हिस्ट्री जान चुके हैं तो चलिए प्रेजेंट सिचुएशन पर वापस आते हैं। आज की डेट में हांगकांग को ऑफिशियली कहा जाता है Hong Kong S A R of P R C यानी Hong Kong special administrative region of the People's Republic of China. और जैसा कि इसका नाम सजेस्ट कर रहा है, ये एक ऑटोनॉमस स्पेशल एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन है चाइना का। हांगकांग का खुद का सेपरेट फ्लैग है। यहाँ के लोगों का पासपोर्ट मेनलैंड चाइना के पासपोर्ट से अलग होता है। चाइना के कम्युनिस्ट सिस्टम के उलट यहाँ पर एक डेमोक्रेटिक सिस्टम ऑफ गवर्नेंस है। चाइना की गवर्नमेंट का चीफ जहाँ उनके प्रीमियर होते हैं, वहीं हांगकांग की गवर्नमेंट का चीफ यहाँ का चीफ एग्जीक्यूटिव होता है। हालांकि दोनों ही मेनलैंड चाइना और हांगकांग का हेड प्रेसिडेंट ऑफ चाइना को ही माना जाता है। चाइना में जहाँ मैंड्रिन बोली जाती है, वहीं हांगकांग में मेजॉरिटी पॉपुलेशन कैंटनीज बोलती है। चाइना की करेंसी जहाँ पर युआन है, वहीं पर हांगकांग की करेंसी हांगकांग डॉलर है। हांगकांग के फॉरेन अफेयर्स और डिफेंस मैटर्स दोनों चाइना ही देखता है। इसके अलावा हांगकांग एक हाईली डेवलप्ड एरिया है। हांगकांग सिटी में दुनिया के सबसे ज़्यादा 518 स्काई स्क्रेपर्स हैं। ये रैंक करता है फोर्थ यूएन की करंट ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में, जहां पर चाइना बहुत ही नीचे आता है। साथ ही ये यूएनडीपी के life expectancy at birth chart को टॉप करता है। लेकिन 2020 के बाद से काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर बदल चुकी हैं। कई सारे राइट्स जो कि दो तक प्रॉमिस थे यहाँ के लोगों के लिए, वो छीन लिए गए हैं चाइना के द्वारा। और यही रीज़न है कि आज से लगभग एक डेढ़ साल पहले कई सारे प्रो डेमोक्रेसी प्रोटेस्ट हुए थे हांगकांग में। खैर, कहने के लिए तो अभी भी चाइना और हांगकांग में काफ़ी डिफरेंसेस हैं, लेकिन आज की डेट में इसे डिस्टिंग्विश कर पाना शायद उतना आसान नहीं है जितना शायद आज से चार पाँच साल पहले होगा। आज की डेट में हांगकांग के स्कूल और कॉलेजेस का करिकुलम चेंज किया जा रहा है ताकि बच्चे ज़्यादा चाइनीज़ महसूस करें खुद को। प्रेस राइट्स और राइट टू स्पीच काफ़ी हद तक सप्रेस की जा रही हैं और प्रो डेमोक्रेसी लीडर्स को डायरेक्टली इलेक्शन जीतने के बाद भी डिस्क्वालीफाई कर दिया जा रहा है ये बता के कि ये ज़्यादा पेट्रियाटिक नहीं है चाइना की तरफ। खैर, ये था एंड इस वीडियो का। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप ऐसे ही और वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। कमेंट सेक्शन में बताइए आपको किस टॉपिक पर वीडियोस चाहिए और एक्सप्लेन को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you.